सातियों, एक और बहुत बड़ी समस्या हमारे हिल्थ ससेक्टर की रही हैं, डिमांड और सपलाई में बहुत बड़ा गैप. डॉक्टर और दूसरे हेल्थ प्रोफेशनल्स हो या फिर हेल्थ इंफ्रासेक्टर डिमांड और सप्लाई के इस गैप को भरने के लिए भी देश में आज मिशन मोड पर काम हो रहा है साल 2014 तक देश में अंडर ग्रेजियोर्ट और पोस्ट ग्रेजियोर्ट सिटों के संख्या नब्य हजार के आसपास थी पिछले साथ सालों में इनमें साथ हजार नई सिटे जोड़ी गई हैं साल 2014 में हमारे यहां सिरफ 6 एम्स होते थे आदेश 22 एम्स के ससक्त नेटवर्क के तरफ बढ़ रहा है भारत के हर जीले में कम से कम एक मेडिकल कॉलेज जरूर हो इसके लिए काम किया जा रहा है इन सभी संस्थानों में कैंसर जैसी गंबीर भीमारियों के इलाज की स्विविदाएं जोड़ी जा रही है देश में कैंसर केर इंफ्रास्ट्रक्टर को मजबूत करने के लिए 19 स्टेट कैंसर इंस्टिटूट्स और 20 टर्थरी कैर कैंसर सेंटर्स भी स्विक्रूत किये गए हैं तीस से अधिक संस्थानों कर देजी से काम चल रहा है पस्चिम मंगाल में भी कोलकता मुर्शिदावार दवर्दमान के मेडिकल कॉलेज में अब कैंसर से मरीजों का इलाज और आसानी से हो जाएगा हमारे आरोगी मंत्री मंसुग भायनी इसका विस्तार से वर्णन भी किया है इन सारे प्रयास होगा एक बहुत बड़ा प्रभाव हमारे देश में डॉक्टरों की उपलब्दता पर पड़ेगा जितने डॉक्टर देश में पिछले सत्तर वर्षों में बने उतने डॉक्टर देश में अब अगले दस वर्षों में बनने जा रहे है झाल